सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे यार एक दो दिन पहले ही हमारे पास लीक निकल के आ गया था कि Miui 12 का जो रिलीज़ होने वाला है चाइना के अंदर वो 27 अप्रैल को रिलीज़ हो सकता है। अब यहाँ पे ये लीक 100% कंफर्म हो गया है क्योंकि वाइबो में आपको यहाँ पे Xiaomi के जो ऑफिशियल रहते हैं चाइना में, वहाँ पे उन्होंने कंफर्म कर दिया है। साथ ही साथ कंफर्मेशन के साथ एक फीचर्स के बारे में भी डिटेल में हमको जानकारी दी है। वो फीचर है डार्क मोड का 2.0। तो चलिए वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं, क्या है इस फीचर के अंदर। साथ ही साथ अभी उससे पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे रेड कलर का बटन मिलेगा, उसको दबा के सब्सक्राइब जरूर से कर लो यार। वीडियो पसंद आए तो यार लाइक शेयर भी जरूर से कर देना। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने MIUI 12 के लिए जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है उसके लिए टेलीग्राम चैनल एक बनाया है जहाँ पे आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी, तो उसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे अगर बात करें तो सबसे पहले तो यार launch date confirm हो गई है कि 27 अप्रैल को चाइना के अंदर ये लॉन्च हो जाएगा MIUI 12। उसी के साथ एक फ़ोन भी कोई लॉन्च करने वाला है Xiaomi, जो कि आपको इस पोस्टर में देखने को मिल जाएगा। अभी ये कंफर्म नहीं है कि ये उसी दिन लॉन्च होने के साथ ही साथ कौन कौन से डिवाइसेस को मिलेगा, ये अभी कंफर्म नहीं किया है। तो हो सकता है एक दो दिन बाद किसी डिवाइसेस की लिस्ट भी निकल के आए जिनको ये मिलेगा। फिलहाल जो लीक लिस्ट है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो भी बनाई है, मिल जाएगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट आप कर सकते हो फर्स्ट बैच की। यहाँ पे अब बात कर लेते हैं जो कि यहाँ पे लीक करा गया है DARK MODE 2.0, या मैं कहूँ कंफर्म कर दिया गया है, जो कि आपको देखने को मिलने वाला है। क्या क्या इस DARK MODE 2.0 में देखने को मिलेगा, अगर आप वही जानते हो यार तो MIUI 11 के साथ डार्क मोड Xiaomi ने दिया था, लेकिन डार्क मोड इतना अच्छा नहीं था। बहुत सारी यहाँ पे आपको कुछ चीजें थी जो कि इतनी अच्छी नहीं थी उसके अंदर, जैसे कि हर जितने भी एप्लीकेशन है सब में नहीं सपोर्ट कर रहा था। कभी-कभी आप डार्क मोड में जाओ थीम्स वगैरह वर्क नहीं कर रही थी, एप्लीकेशन में थोड़ी बहुत दिक्कत आ रही थी, तो वो सबको ओवरकम यहाँ पे करेगा डार्क मोड का 2.0। इसके अंदर आपको कुछ खास नए फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर यहाँ पे आपको दिखाऊं तो कुछ यहाँ पे लीक भी हुए हैं जो कि आपको इसके तौर पे देखने को मिलता है कि अब जो सिस्टम ऐप है उसमें सभी सिस्टम ऐप में Xiaomi के ये डार्क मोड सपोर्ट करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरी आइकन्स लिस्ट यहाँ पे बनी हुई है और होपफुली हो सकता है यही आइकन आपको MIUI 12 के लेटेस्ट अपडेट में मिले। हालांकि इसमें कोई चेंज मुझे देखने को मिल नहीं रहा है तो इसलिए मैं कंफर्म नहीं हूं। हो सकता है कि लीक ना हो इसलिए उन्होंने MIUI 11 के आइकन्स को ही उठा के आपको दिखा दिया हो कि ये ये आइकन्स में आपको यहाँ पे ये ये एप्लीकेशन के अंदर आपको डार्क मोड देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। उसी के अलावा अगर हम नीचे आ जाएं तो यहाँ पे अब आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको यहाँ पे एक एआई इन्होंने लगाया है, जिससे ये अब आप कोई भी ऐप के अंदर ऑटोमेटिकली डार्क मोड जब आप स्विच करोगे तो देख सकते हो यहाँ पे एप्लीकेशन भी अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, कलर्स वगैरह को एडजस्ट कर लेगा, कलर यहाँ पे इन्वर्ट हो जाएंगे, जो भी है आप यहाँ पे आपके आई को जो आराम से दिखे उस हिसाब से इसको डार्क मोड में बनाने की कोशिश करी गई है, जो कि एक काफ़ी अच्छा चीज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस जिफ के मुताबिक यहाँ पे जैसे ही ये चेंज होता है तो देख सकते हो ब्लैक वाला थोड़ा डार्क हो जाता है, डार्क ब्लैक हो जाता है और व्हाइट वाला एकदम ब्लैक हो जाता है और आइकन्स वगैरह में भी थोड़े एडजस्टमेंट देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे होने वाला है। उसी के अलावा यहाँ पे इन्होंने डार्क मोड को और भी अच्छा बनाने के लिए एक लैब्स है एस एस वी, उन्होंने उनके साथ पार्टनरशिप करी है, जहां पे आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली अब ये आपका यहाँ पे एडजस्ट करेगा कॉन्ट्रास्ट, लाइट वगैरह जितनी भी होगी सब ऑटोमेटिकली डार्क मोड के अंदर एडजस्ट हो जाएगी। अब यहाँ पे ये देखना होगा आने के बाद कि कितनी यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलती है। अगर आप अभी देखोगे, अगर आपका अभी डार्क मोड अभी आप ऑन करते हो तो पहले कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है, अब डार्क मोड जो 2.0 आएगा वो कुछ इस तरीके का ब्राइट हो जाएगा, कलर को ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये एडजस्ट कर लेगा, जो कि आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ जब आप डार्क मोड नाइट मोड खोलोगे तब भी यहाँ पे आपकी जो स्क्रीन की ब्राइटनेस है उसको भी ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर देगा, ताकि आपको यहाँ पे डार्क मोड के अंदर कोई दिक्कत ना आए देखने में। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पे होने वाली है। उसी के अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो डब्ल्यू सी ए जी स्टैंडर्ड के हिसाब से ये ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रास्ट वगैरह को और लाइट आपकी जैसे भी है एनवायरनमेंट में उसमें एडजस्ट कर लेगा। मान लो आप इंडोर हो तो इंडोर के हिसाब से यहाँ पे लाइट आपकी ओपन कर देगा, कम कर देगा, ज़्यादा आउटडोर हो तो उसके हिसाब से यहाँ पे डार्क मोड में ये एडजस्ट कर देगा। आपको इस तरीके का देखने को मिल जाता है। लो लाइटिंग में अलग देखने को मिलेगा और हार्श लाइटिंग में अलग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा यहाँ पे अब आपका वॉलपेपर भी यहाँ पे चेंज हो जाएगा डार्क मोड के अंदर। यहाँ पे ये चीज़, ये फीचर हमने MIUI 11 के भी कुछ बीटा बिल्ड्स के अंदर देखा था, मैंने आपको ये ज़रूर से दिखाया भी था, आप जाके उसमें चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप जब भी डार्क मोड ऑन करोगे तो आपका वॉलपेपर भी थोड़ा डार्क मोड के हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा, जो कि एक काफ़ी कूल फीचर यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। उसी के अलावा आपको यहाँ पे जो आपको बोल्डनेस चेंज करने का ऑप्शन देखने को मिलता था उसमें भी यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा, जिससे आप ऑटोमेटिकली डिम कर सकते हो। यहाँ पे ये चीज़ भी आपको देखने को मिलती है। इसको वॉलपेपर डिमिंग बोलते हैं, जिसमें आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे वॉलपेपर को डिम थोड़ा कर देता है। उसी के अलावा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कि आप फॉन्ट वगैरह को भी लाइट कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो, जो कि फीचर हमको देखने को मिलता था उसको भी और इंप्रूव यहाँ पे करा गया है इसके अंदर। साथ ही साथ आपको यहाँ पे मैं बताऊं तो आपको जो और भी चेंजेस देखने को मिल सकते हैं उसमें यहाँ पे है जो एनिमेशन वाले आइकन्स हैं उसमें भी यहाँ पे चेंज करने को देखने को मिलने वाला है। एनिमेशन वगैरह तो हमने पहले भी देखा था, वो आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे एक और चीज़ है जो कि बहुत ही क्लेवर टेक्नोलॉजी यहाँ पे यूज़ कर रहा है कि अगर आप देख सकते हो कि अभी जो आपका यहाँ पे डार्क मोड में है तो आपके जो लेटर हैं वो वाइट हो जाते हैं और लाइट मोड में जो आपका है उसमें लेटर आपके जो डार्क रहते हैं वो हो जाते हैं। तो इंटरवर्ट चेंजेस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है इस DARK MODE 2.0 के अंदर। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फिलहाल तो लग रहा है ये DARK MODE 2.0 जो कि चेंजेस देख के हमको पता चल रहा है, लेकिन अब जब ये आएगा तब देखना होगा। और सबसे बड़ी चीज़ कि यार ये ग्लोबल में आएगा कि नहीं, क्योंकि यार आपको पता है कि MIUI 11 के अंदर भी बहुत सारे फीचर्स देखने को मिले थे, लेकिन ग्लोबल में यार पत्ता काट दिया था Xiaomi वालों ने। अब आपका क्या आपका क्या मानना है कि देगा नहीं देगा, तो वो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताओ। फिलहाल तो ये है MIUI 12 की थीम जो कि हो सकती है इस तरीके से देखने को मिले। डिटेल्ड वीडियो मैंने इस पर ऑलरेडी बनाई है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो। लेटेस्ट अपडेट मैं ज़रूर से आपको यहाँ पे देता रहूंगा, तो ज्वाइन जरूर कर लेना। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपको एक और नई वीडियो के साथ। अब इंतजार है बस MIUI 12 के अपडेट का, और आपके लिए ज़रूर से लेके आऊंगा जब भी कोई भी अपडेट या आती है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।